हेलो स्टूडेंट, मैं उमेश पांडे। आज इस वीडियो के माध्यम से आप लोगों को NCERT question class eleventh biology chapter number 18 body fluids and circulation, इसी के NCERT क्वेश्चंस को मैं समझाने जा रहा हूँ। मैं उम्मीद करता हूँ आप लोग इन सारे क्वेश्चंस को अच्छे से समझोगे और अपनी कॉपी में नोट जरूर करोगे। ध्यान रखिएगा, मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन NCERT से रिलेटेड आपके एग्जाम्स में क्वेश्चन पूछे जाते हैं और इसको अच्छे से समझते चलिए। क्वेश्चन नंबर वन में क्या पूछा, name the components of the formed element in the blood. तो ब्लड में कौन कौन से कंपोनेंट्स मौजूद होते हैं या फिर कंपोजिशन ऑफ ब्लड आपको पता होना चाहिए। And mention one major function of each of them, मतलब और प्रत्येक के आप लोगों को फंक्शंस जरूर लिखने हैं। तो पहला है the component elements in the bloods are. देखिए जो हमारा रक्त होता है, खून होता है, उसमें कौन कौन सा कंपोजिशन होता है, क्या क्या मिला होता है, किससे मिलकर बनता है हमारा जो ब्लड है। पहला जो नाम है इरेथ्रोसाइट, ध्यान रखिएगा ये वही आरबीसी है जिसको आप लोग रेड कलर के नाम से जानते हो, आरबीसी जिसको रेड ब्लड कॉर्पसल्स कहते हैं, उसी को हम लोग यहाँ पर एरिथ्रोसाइट कहते हैं। तो क्या है समझ लेते हैं। They are the most abundance, मतलब सबसे ज़्यादा मात्रा में पाए जाते हैं। They are most abundant cells होते हैं and contain the red pigment जिसको हीमोग्लोबिन कहते हैं। और ये रेड कलर के होते हैं, क्यों होते हैं? क्योंकि हीमोग्लोबिन इसी में पाया जाता है। They carry oxygen, और यही क्या करते हैं, कैरी करते हैं ऑक्सीजन को ले जाने का कार्य भी यही करते हैं। All parts of the body, different मतलब जो पार्ट्स होते हैं हमारे शरीर के विभिन्न भागों तक पहुंचाने का कार्य करते हैं ऑक्सीजन को। कौन करता है ये? एरिथ्रोसाइट्स करते हैं। Red blood cells are produce continuously in some parts of the body such as जो मैरो होती है, बोन मैरो, उसमें uh, अपने आप ही बनने चालू हो जाते हैं, रिब्स में बनते हैं, अपने आप ही बनते हैं। There are about four to six million RBC as per cubic millimetre of blood. <clears throat> तो इसमें आप लोगों ने फंक्शन भी पढ़ लिया और कंपोजिशन भी पढ़ लिया। पहला कंपोजिशन था एरिथ्रोसाइट, जिसको आरबीसी के नाम से हम लोग जानते हैं, और ये आरबीसी का नाम इसलिए पड़ा क्योंकि ये रेड कलर का होता है due to the presence of haemoglobin. ठीक है, क्लियर हो गया। सेकंड देख लेते हैं ल्यूकोसाइट। ल्यूकोसाइट्स क्या होते हैं, मतलब कलरलेस होते हैं। इसका मतलब ये हुआ हमारे शरीर में तीन चीज़ें होती हैं, आरबीसी, डब्ल्यूबीसी, प्लेटलेट। तो जो ल्यूकोसाइट्स होते हैं वो विदाउट कलर के होते हैं। इसका मतलब तो ये हुआ ये कलरलेस होते हैं, डब्ल्यूबीसी के नाम से आप लोग समझ सकते हैं इसको। Leucocytes are colourless cells, these cells do not contain haemoglobin, क्योंकि इनमें हीमोग्लोबिन बिल्कुल नहीं पाया जाता। They are largest cell of the body, और ये लार्जेस्ट सेल्स कहलाते हैं हमारी बॉडी के। Divided into two main category, <clears throat> दो मेन कैटेगरी होती है। कौन कौन सी होती है? एक, एक होती है ग्रेनुलोसाइट्स होती है और दूसरा जो होती है वो एग्रेनुलोसाइट्स होती है। ठीक है, तो पहला these leucocyte, जो पहले वाले में ग्रेनुलोसाइट्स की बात कर रहे हैं, तो ये जो होते हैं ये हैव ग्रेन्यूल्स, इनमें ग्रेन्यूल्स पाए जाते हैं इन their cytoplasm. ठीक है, एंड इंक्लूड न्यूट्रोफिल्स पाए जाते हैं, आइसोनोफिल्स पाए जाते हैं एंड बेसोफिल्स पाए जाते हैं। न्यूट्रोफिल्स जो होते हैं वो फाइलोजेनिक फैगोसाइटिक सेल्स से मिलकर बनते हैं and they protect the body, हमारे शरीर की रक्षा करते हैं वायरस इन्फेक्टिंग एजेंट से। ठीक है, जो माइक्रो ऑर्गेनिज्म हमारे शरीर में जाता है उसी से हमको बचाते हैं। कौन? यही न्यूट्रोफिल्स। ठीक है, इस eosinophils are associated with allergic reaction. कई तरह की हमारे शरीर में जो एलर्जी हो जाती है उससे हमको बचाते हैं। वाइल बेसोफिल्स जो होते हैं involve in the inflammatory responses में होते हैं यूजफुल। और बात करें बी की एग्रेनुलोसाइट्स की अगर बात करें तो ये lymphocytes and monocytes are agranulocytes, ये दोनों ही जो लिम्फोटिक सिस्टम में मौजूद होते हैं वो एग्रेनुलोसाइट्स के एग्जाम्पल्स हैं। लिम्फोसाइट्स जो होते हैं जनरेट करते हैं इम्यूनिटी रिस्पॉन्सेज को against infecting agents, while monocytes are phagocytic in nature. ठीक है, क्लियरली समझ में आ गया होगा क्योंकि lymphatic system related with agranulocyte. ठीक, आगे बढ़ते हैं। थर्ड जो कंपोजिशन में है प्लेटलेट, मोस्ट इंपॉर्टेंट ध्यान रखिएगा, आरबीसी, डब्ल्यूबीसी और प्लेटलेट, ये कंपोजिशन ऑफ ब्लड होता है। Platelets are the small irregular bodies present in the blood, blood में मौजूद होते हैं। They contain essential chemicals that help in the clotting of blood. ठीक है, जब हमारे शरीर से रक्त बाहर निकल रहा होता है, खून बाहर निकल रहा होता है, उसको ये क्या करते हैं, रोकने का कार्य करते हैं। The main functions of platelet is promote clotting. ठीक है, तो क्लॉटिंग में सहायता करते हैं। ब्लड निकलते शरीर से, मतलब शरीर से ब्लड ज़्यादा न निकल पाए, इसी को रोकने के लिए ये हमारे शरीर में होते हैं, हमारे शरीर के ब्लड में पाए जाते हैं। क्वेश्चन नंबर सेकंड देखते हैं, what is the most importance, importance of plasma, in plasma proteins के इंपॉर्टेंस बताने हैं। तो देख लेते हैं इसको भी। Plasma is the colourless fluid of blood. ठीक है, ब्लड के कंपोजिशन में प्लाज्मा ही पाया जाता है। Seventy percent most part of the made up of plasma का ही बना होता है, which helps in the transport of food. ठीक है, फूड मटेरियल ट्रांसपोर्टेशन कौन करता है, प्लाज्मा करता है। कार्बन डाइऑक्साइड का जो ट्रांसलोकेशन होता है, ट्रांसपोर्टेशन होता है, वो इसी के द्वारा होता है। वेस्ट प्रोडक्ट का भी ट्रांसपोर्टेशन इसी के द्वारा होता है, सॉल्ट का भी ट्रांसपोर्टेशन इसी के द्वारा होता है। इस it constitutes about fifty five percent of the blood, पचपन परसेंट ब्लड इसी से मिलकर बना होता है। About six point eight percent of the plasma is constituted by the protein such as, मतलब लगभग छः दशमलव आठ परसेंट इसमें प्रोटीन्स होती हैं, जिसका नाम यहाँ पर मैं बता रहा हूँ, इसको अच्छे से आप लोग याद कर लीजिए। पहला है फाइब्रिनोजेंस होते हैं, ग्लोबुलिन्स होते हैं एंड the albumins होते हैं। जो फाइब्रिनोजन होता है is a plasma glycoprotein synthesize by the liver, liver के द्वारा सिक्रेट होता है या सिंथेसाइज किया जाता है। It plays a role in the clotting of blood, blood की क्लॉटिंग में सहायता करता है। Globulin is the major protein in the plasma, ये हमारे शरीर में अगेंस्ट इन्फेक्शियस एजेंट को पहुंचने से रोकता है, बचाता है। Albumin is the major protein of the plasma, it helps in maintaining the fluid volume within the vascular space. ठीक है, हमारे शरीर में जितनी भी क्रियाशीलता है, मतलब जो भी एक्टिविटीज होती है due to the presence of maintaining fluid volume within the vascular space. ठीक है, आगे बढ़ते हैं क्वेश्चन नंबर थ्री में, match the following column. NCERT question, eosinophils, RBC, AB group, platelet, systoles, these are the column one and आपको भरना क्या है, कॉलम बी से मैच कर देना है। ठीक है, कॉलम टू से मैच करा देना है। आइसोनोफिल्स अभी आप लोगों ने पढ़ा, रेजिस्टेंस इन्फेक्शन होते हैं। आरबीसी गैस ट्रांसपोर्टेशन के लिए भी यूजफुल होते हैं। और एबी ग्रुप, ये जो एबी ब्लड ग्रुप होता है यूनिवर्सल रेसिपिएंट होता है, प्लेटलेट्स कोगुलेशन में यूजफुल होता है। Systole, contraction of the heart is basically done by the systole.
Question number four, why do we consider blood as the connective tissue? हम लोग ब्लड को कनेक्टिव टिश्यू क्यों कहते हैं, क्यों पूरे शरीर को ये जोड़ा जोड़े रखता है, कारण क्या है, इसको हम लोग समझ लेते हैं अच्छे से। Connective tissues have cells scattered throughout an extra cellular matrix जिसका नाम है ब्लड सर्कुलेटरी सिस्टम या blood connective tissue. They connect different body systems, connect करता है डिफरेंट टाइप्स के सिस्टम्स को। Blood is considered as a type of connective tissue because of two reason. दो रीजन होते हैं इसके। पहला है like the other connective tissue blood is mesodermal in origin, दोनों तरह की प्रक्रियाएँ करता है। It connects the body systems, हमारे शरीर के विभिन्न तरह के सिस्टम्स को जोड़ने का कार्य करता है। ट्रांसपोर्ट ऑक्सीजन का कार्य करता है, मतलब ऑक्सीजन को एक स्थान से दूसरे स्थान तक ले जाने में हेल्पफुल होता है। एंड न्यूट्रिएंट्स को भी ले जाता है to all the parts of the body, हमारे शरीर के प्रत्येक भाग में ले जाता है। एंड रिमूव करता है, रिमूव मतलब बाहर निकालता है वेस्ट प्रोडक्ट को भी। Blood has an extra cellular matrix जिसको हम लोग प्लाज्मा कहते हैं। प्लाज्मा के बारे में अभी आप लोगों ने सीख ही लिया था। With red bloods, white bloods and platelet, these are composition of blood, आप लोग पढ़ चुके हैं, समझ में आ गया हो क्वेश्चन नंबर फोर भी। चलिए आगे बढ़ते हैं क्वेश्चन नंबर फाइव जो कि आपके सामने है। डिफरेंट बताना लिम्फ एंड ब्लड में अंतर क्या होता है। ब्लड के बारे में तो काफ़ी कुछ सीख लिए हैं आप लोग, तो एक काम करते हैं लिम्फ के बारे में भी समझना स्टार्ट कर देते हैं। देखिए लिम्फ और ब्लड में अंतर क्या है। ब्लड रेड कलर का भी होता है, वाइट का भी होता है, और ल्यूकोसाइट्स भी होता है, एरिथ्रोसाइट भी होते हैं और प्लेटलेट भी होता है। जबकि लिम्फ, लिम्फोटिक सिस्टम या फिर लिम्फ की बात करें तो ये कलरलेस होता है due to the presence of RBC, क्योंकि इसमें RB, RBC due to the presence of WBC, sorry WBC की मौजूद हो रहता है, इसी वजह से इसका कलर लेस होता है, कोई कलर नहीं होता। और एक चीज़ और है, डब्ल्यूबीसी प्रेजेंट होता है और आरबीसी इसमें एब्सेंट रहता है। It contains plasma and lesser number of WBC and platelet. ध्यान रखिएगा डब्ल्यूबीसी प्रेजेंट होता है, लेसर अमाउंट में प्रेजेंट रहता है, लेकिन प्रेजेंट रहता है, प्लाज्मा रहता है इसमें। It helps in the body defence, sorry it helps in the body defence, हमारे शरीर को बचा, बचाता है, यानी कि रक्षा करने का कार्य करता है। और main part of immune system का बना होता है। It plasma lacks protein, plasma जो प्रोटीन्स पाई जाती हैं वो लैक होती है इसमें। It transport nutrients from the tissue cells to the blood और थ्रू लिम्फेटिक वेसल्स। अभी आप लोग पढ़ चुके हैं, the flow of lymph is slow होता है। उसी ब्लड के बारे में बात करें तो ब्लड के बारे में आप लोगों को सिंपली वे में समझ में आ जाएगा। रेड कलर होता है due to the presence of haemoglobin. Contain RBC, second point में कह रहा है it contains plasma, RBC, WBC and platelet, पढ़ चुके हैं आप लोग। It is associated with the circulatory या फिर circulation of the oxygen and carbon dioxide, आप लोग जानते ही हैं। Gaseous exchange basically done by blood. उसके बाद it plasma has protein, मतलब प्लाज्मा के प्रोटीन्स पाई जाती हैं, कैल्शियम एंड फास्फोरस मौजूद रहता है। It transport nutrients and oxygen from one organ to the another, ये भी आप लोग सीख चुके हैं। The flow of blood in the blood vessels is fast, very बहुत तेजी से होता है। क्वेश्चन नंबर सिक्स में कह रहा है what is mean by the double circulation, what is the signification. Double circulation होता क्या है और ये इतना महत्वपूर्ण क्यों है, कारण सहित स्पष्ट कीजिए। मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, ये आने वाले एग्जाम में मैं दे सकता हूँ अगर ये क्वेश्चन पेपर में आता है।
Double circulation is a process during which blood passes twice during the heart during the one complete cycle. एक साइकिल होने में, एक कंप्लीट साइकिल होने में जो ब्लड हमारे शरीर से बाहर निकलता है उसमें डबल सर्कुलेशन अपने अपनी महत्वपूर्ण भूमिका निभाता है। This type of circulation is found in the amphibians में पाया जाता है, रेप्टाइल्स में पाया जाता है, ब्लड्स में पाया, सॉरी बर्ड्स में पाया जाता है और मैमल्स में भी पाया जाता है, मतलब हम लोगों में भी पाया जाता है। However it is more prominent होता है बर्ड में एंड मैमल्स में, मतलब दोनों ही सिमिलर होते हैं बर्ड्स और मैमल्स में। In them the heart is completely divided into four chambers, मतलब दोनों के हार्ट चार चैम्बर में डिवाइड होते हैं। The right atrium, the right ventricle, the left atrium and the left ventricle. These are the four chambers. The movement of blood in an organism is divided into two parts. एक होता है सिस्टमेटिक सर्कुलेशन, एक होता है पल्मोनरी सर्कुलेशन। सिस्टमेटिक सर्कुलेशन समझ लेते हैं, involves the movement of the oxygenated blood from the left ventricle to the heart to the aorta, ठीक है, ये होता है systematic. It is then carried by blood through a network, जिसको आर्टरीज बोलते हैं और आर्ट्रियोल्स कहते हैं, and capillaries to the tissue. From the tissue, tissue से द डीऑक्सीजनेटेड ब्लड जो होता है कलेक्ट किया जाता है वेन्यूल्स से और वेनस वेन से एंड वेना कावा से, और it is implanted into the left auricle में भेज दिया जाता है। पल्मोनरी सर्कुलेशन का कार्य यहाँ से स्टार्ट होता है। ये इन्वॉल्व होता है in the movement of deoxygenated blood from the right ventricle to the pulmonary artery की तरफ ले जाता है, which then carries blood to the lungs for oxygenation. और ये लंग्स तक पहुंचाता है। लंग्स क्या करता है, फिल्ट्रेशन वर्क करता है या फिर ऑक्सीजनेशन, ऑक्सीजनेशन का कार्य करता है, ऑक्सीजनेटेड ब्लड को आगे ट्रांसफर करता है। From the lungs and oxygenated blood is carried by the pulmonary veins into the left atrium. Hence in double circulation blood has to pass alternately through the lungs to the tissue. तो सिंपल वे में समझ में आ गया होगा। और ब्लड सर्कुलेटरी चार्ट मैंने आप लोगों को क्लास टेंथ में भी पढ़ाया था, अगर आपको नहीं याद है तो मुझसे जरूर पूछ लीजिए, मैं बता दूंगा। सिग्निफिकेंस क्या है इसको देख लेते हैं। The separation of oxygenated and deoxygenated blood allows a more efficient supply of the oxygen to the body cells. Blood is circulated to the body tissue through the systematic circulation and to the lungs through the pulmonary circulation. मतलब आधे भाग में प्योर ब्लड है और आधे भाग में इम्प्योर ब्लड है। इसी से हमारी ये क्लियर हो रहा है कि डबल सर्कुलेशन हमारी सहायता क्यों करता है इतना। क्वेश्चन नंबर सेवन कह रहा है what is the difference between the blood and lymph, ये आप लोग पढ़ चुके हो। Open and close system of circulation, मतलब दो तरह के सिस्टम सर्कुलेशन होते हैं। ब्लड सर्कुलेशन दो तरह का होता है, ओपन टाइप होता है, क्लोज टाइप होता है। तीसरा सिस्टोल एंड डायस्टोल में अंतर बताना है, और चौथा जो P wave and T wave होता है इसको भी आप लोगों को स्पष्ट करना है। तो चलिए एक एक करके सब समझ लेते हैं। पहला है ब्लड एंड लिम्फ में अंतर। ब्लड के बारे में काफ़ी कुछ सीख चुके हैं। पहला, blood is red colour due to the presence of haemoglobin, it contains RBC. Second point कह रहा है it contains plasma, RBC, WBC and platelet, it also contains proteins. तीसरा पॉइंट में कह रहा है blood transport nutrients and oxygen from one organ to the another. वहीं इसके अपोजिट में अगर लिम्फ की बात करें, लिम्फ is colourless होता है due to lack of RBCs. It contains plasma and lesser number of WBC and platelet, lacks protein. Protein भी कम ही मात्रा में होता है। Lymph plays a role in the defence system of the body, it plays an important role in the immunity system. ठीक है, ये चीज़ क्लियर हो गई। उसके बाद हम लोग बात करते हैं ओपन टाइप सर्कुलेटरी सिस्टम और क्लोज टाइप सर्कुलेटरी सिस्टम। हम लोगों में कैसा होता है, क्लोज टाइप सर्कुलेटरी सिस्टम होता है, मतलब मोस्टली मैमल्स या फिर मोस्टली ऑर्गेनिज्म में क्लोज टाइप होता है, सिंपल जो होते हैं ऑर्गेनिज्म उनमें कैसा होता है, ओपन टाइप सर्कुलेटरी सिस्टम होता है, ठीक है। In the system blood is pump by the heart through the large vessels into the body cavities called sinuses, ठीक है। हम लोगों में यही चीज़ वेसल्स के माध्यम से होती है, नेटवर्क कवरेज के माध्यम से होती है। In the system blood is pump by the heart through a close network of the vessels, जिसमें हम लोग कैपिलरीज पढ़ते हैं, आर्टरीज पढ़ते हैं, वेन्स पढ़ते हैं और कैपिलरीज पढ़ते हैं, ठीक है। ये हो गया क्लोज टाइप का। ओपन टाइप का सेकंड पॉइंट है the body tissue are in direct contact with the blood, जबकि उधर क्या होता है indirect contact with the blood. Blood flows low pressure पे ब्लड फ्लो करता है, जबकि हमारे में क्या होता है ब्लड फ्लो करता है हाई प्रेशर पे। और यहाँ पर फोर्थ पॉइंट में the flow of blood is not regulated, जबकि वहाँ पर रेगुलेट किया जा सकता है वॉल्व के द्वारा। फिफ्थ पॉइंट में कह रहा है present of arthropods and मोल, ये प्रेजेंट होता है आर्थ्रोपोडा के मेंबर्स में या मोलस्कस के मेंबर्स में, ठीक है, मतलब कॉकरोच वगैरह के इंसेक्ट वगैरह में ये पाया जाता है, जबकि हम लोगों में कैसा होता है क्लोज टाइप वेस्कुलर सिस्टम होता है, ब्लड सर्कुलेटरी सिस्टम। अब हम लोग बात करते हैं थर्ड जो एग्जाम्पल, सॉरी थर्ड जो डिफ्रेंशिएट था सिस्टोल एंड डायस्टोल का, इसको भी समझ लेते हैं। दो ही पॉइंट है, अच्छे से समझ लीजिए। It is the contraction of the heart to the chamber to dry drive blood into the aorta and the pulmonary artery. मतलब हमारे हार्ट के चैम्बर से ड्राइव करता है ब्लड, कैसे पहुंचता है इनटू the aorta में और पल्मोनरी आर्टरी में, तो इसको बोलते हैं सिस्टोल। अगर यही चीज़ it is relaxation of the, मतलब जब हमारा हार्ट सहताता है, मतलब रिलैक्स टाइम करता है, आ, उस समय क्या होता है between two contraction during the diastole के समय the chambers are filled with the blood, उस समय ब्लड भरा जाता है, ठीक है, चैम्बर्स में ब्लड भर रहा होता है, इसको बोलते हैं डायस्टोलिक कंडीशन। सिस्टोलिक का सेकंड पॉइंट कर रहा है systolic decreases the volume of the heart chamber and forces the blood out of them, मतलब फोर्स लगाता है, ठीक है। डायस्टोल में क्या है, हमारा जो ब्लड, हमारा जो हार्ट होता है वो रिलैक्सेशन मोड में होता है, रिसीव मोर ब्लड, और उस समय वो ब्लड को रिसीव कर रहा होता है, ठीक है। अब P wave and T wave क्या होते हैं इसको थोड़ा समझ लेते हैं। पहला है ईसीजी में, ईसीजी फुल फॉर्म जरूर याद करें, इलेक्ट्रोकार्डियोग्राम की बात हो रही है। In an electrocardiogram the P wave indicate the actions of the S A node. S A node का मतलब होता है साइनो ऑरिकल नोड, ठीक है। हार्ट के ही चैम्बर्स होते हैं, आप लोगों ने पढ़ा होगा। During this phase the impulse of the contraction generated by the S A node causing atrial depolarization, ठीक है। उसी के बाद तीसरा पॉइंट में it is the an atrial region होता है, जबकि उधर की बात करें it is a ventricular region होता है, ठीक, क्लियर हो गया। It is an electrocardiogramic T waves present in the ventricular relaxation के समय टी वेव जनरेट होती है। During the phase the ventricles relax करता है to return the normal state, ठीक है। ये चार डिफ्रेंशिएटेड आप लोगों को पता होना चाहिए। क्वेश्चन नंबर एट, वैसे तो बेसिकली एट वाला इतना इंपॉर्टेंट नहीं है, फिर भी मैं समझा दे रहा हूँ। Describe the evolutionary changes in the pattern of the human heart among the vertebrate, ठीक है। ह्यूमन हार्ट नहीं कह रहा, सीधे सिंपल वे में कह रहा है कि पैटर्न जो चेंज हो रहा है वर्टिब्रेट्स में किस प्रकार से हो रहा है, तो इसको देख लेते हैं। ऑल वर्टिब्रेट प्रोसेस हार्ट, सभी वर्टिब्रेट्स में हार्ट होता है, hollow muscular organ compose of cardiac muscle से घिरा रहता है। The function of the heart is to pump the oxygen all of the body, मतलब शरीर में विभिन्न भागों तक ऑक्सीजन की मात्रा को पहुंचाना या ऑक्सीजन को सप्लाई देना, ये कार्य होता है हार्ट का। The evolution of the heart is based on the separation of oxygenated blood from deoxygenated blood for efficient oxygen transport.
ध्यान से क्लियर समझ में आ गया, मतलब डीऑक्सीजनेटेड ब्लड में क्या होता है, ऑक्सीजन नहीं होती, जबकि ऑक्सीजनेटेड ब्लड में ऑक्सीजन होती है, और ऑक्सीजन की उपस्थिति ही रेड ब्लड को दर्शाती है, मतलब रेड ब्लड तभी हो पाएगा जब उसमें ऑक्सीजन मिला होगा। इन फिशेस, अगर मछलियों की बात करें, the heart was like a hollow tube, मतलब एक खोखला बॉक्स होता है। This evolve into the four chamber heart to the mammals, जबकि हम लोगों में फोर चैम्बर का हार्ट होता है। बात करें पिसिसियन हार्ट, मतलब जो पाइसेस के मेंबर होते हैं, मछली वर्ग के जो हार्ट होते हैं उनके बारे में बात करें तो fish has only two chamber heart, one auricle and one ventricle होता है। Since both the auricle and ventricle remain undivided, बिल्कुल डिवाइड नहीं होते। Only deoxygenated blood passes through it, केवल डीऑक्सीजनेटेड ब्लड ही पास होता है। Deoxygenated blood enters the gills for oxygenate, oxygenation के लिए जाता है गिल्स में फ्रॉम द वेंट्रिकल, ठीक है, वेंट्रिकल से। इट हैज़ एडिशनल चैम्बर्स होते हैं सच एज साइनस वेनसस होता है और कॉर्नस आर्टेरियोसस होते हैं, ठीक है। क्या करने के लिए, फिल्ट्रेशन करने के लिए, प्योर ब्लड करने के लिए। सेकंड, अगर हम लोग बात करें एम्फीबियन हार्ट की, ये जो आपके सामने डायग्राम दिख रहा है ये आप लोगों ने पढ़ लिया, पाइसेस के डायग्राम वो है हार्ट। एम्फीबियन हार्ट की बात करें तो सिंपल वे में अभी आप लोगों ने पढ़ा था कि amphibian, reptilians, birds and mammals, these are the common shape, मतलब कॉमनली रहते हैं, सेम रहते हैं। Amphibian such as frogs same है, three chambered heart, two auricles and one ventricle होता है। The auricles divided into a right and left chamber by the inter auricle septum से डिवाइड होता है, while the ventricle remains undivided, वो बिल्कुल भी डिवाइड नहीं होता। Additional chamber such as sinus venosus and conus arteriosus are present होते हैं इसमें। The oxygenated blood from the lungs enter the left auricle simultaneously, धीरे धीरे पहुंचता रहता है। The deoxygenated blood from the body enters the right auricle में जाता है। Both these auricles empty into the ventricle में होते हैं, where in oxygenated blood and deoxygenated blood get mix to some extent, ठीक है, और मिक्सअप होने लगता है। ये होता है किसका हार्ट, एम्फीबियन का। बात करें रेप्टिलियन हार्ट की, reptilian have incomplete four chamber heart होता है। देखिए ध्यान सब समझिएगा, इनकम्प्लीट होता है, कंप्लीट बिल्कुल मत लिखिएगा एक्सेप्ट फॉर द क्रोकोडाइल्स, ठीक है। क्रोकोडाइल में पूरी तरह से होता है, ठीक है, चार चैम्बर का होता है क्रोकोडाइल एलिगेटर्स में एंड और घड़ियाल जो होते हैं उन सब में क्या होता है, फोर चैम्बर का प्योरली होता है, बाकी सब में क्या होता है, इनकम्प्लीट होता है। They have only one accessory chamber called sinus venosus होता है। द रेप्टिलियन जो रेप्टिलियन हार्ट होता है and so the mix blood circulation, बिल्कुल इसी तरह चलता है जैसे एम्फीबिया का था। उसके बाद हम लोग अपना एवियन हार्ट या मैमेलियन हार्ट की बात करें, दोनों ही सिमिलर हैं क्योंकि जो एवीज के मेंबर्स होते हैं मतलब बर्ड्स जो होती हैं उनमें भी फोर चैम्बर होता है, हम लोगों में भी फोर चैम्बर का हार्ट होता है। They have two pairs of chambers of the separating oxygenated and deoxygenated blood, मतलब सेपरेशन लगा रहता है। The heart is divided into four chambers में बटा रहता है। Two upper two chambers are called the atria and the last two lowers कहलाते हैं ventricles. The chambers are separated by the muscular walls that prevent the mixing of the blood. और जो सेप्टम लगा होता है ये मिक्स होने से बचाता है, ठीक है, मिक्स बिल्कुल नहीं होता, एक तरफ डीऑक्सीजनेटेड ब्लड होता है और एक तरफ ऑक्सीजनेटेड ब्लड होता है। क्लियर हो गया।
आगे बढ़ते हैं। Why do why do we call our heart myogenic? तो हम लोग अपने हार्ट को मायोजेनिक क्यों कहते हैं, इसका रीज़न क्या है? सिंपल में बता देता हूँ। In the human heart, human heart में contraction is initiated by special modified heart muscles, जिसको हम लोग साइनो ऑरिकल, साइनो आर्ट्रियल नोड कहते हैं। ऐसे नोड अभी आप लोगों ने पढ़ा था। It is located in the right atrium में मौजूद रहता है। The SA node has the inherent power of generating a wave, जब अभी आप लोगों ने टी वेव पी वेव पढ़ा था। Contraction and controlling the heart beat, जो कंट्रोल करता है हार्ट बीट को, इसी वजह से इसको पेस मेकर कहते हैं। Since the heart beat is initiated by the SA node and the impulse of the contraction in originate in the heart itself, the human heart is termed as myogenic. The heart of vertebrate and molluscs are also myogenic. दोनों में ही मायोजेनिक होता है, क्यों होता है समझ में आ गया होगा। ऐसे नोड जो हार्ट बीट को क्या करता है, रेगुलेट करता है। Question number 10, sinoatrial node is called the pacemaker of our heart. क्यों कहलाता है, ऐसा कारण क्या है? अभी आप लोगों ने ऊपर वाले क्वेश्चन में भी पढ़ लिया था। पेस मेकर कहलाता है। The sino auricle या sinoatrial node is specified bundle of the neurons, neurons located in the upper part of the right atrium of the heart. ये मौजूद होता है, कहाँ मौजूद रहता है पता चल गया। The cardiac impulse originate करता है from the S A node, triggers करता है, मतलब आगे बढ़ाता, संचालित करता है sequence of the electrical event को, जो कि हार्ट में मौजूद रहता है। Thereby the control the sequence of the muscles contraction that pumps the blood out of the heart, और प्रेशर लगाता है जिससे हमारा रक्त जो है different parts of the body में पहुंच पाता है। Since the SA node initiate the maintains the rhythmic of the heart is known as the natural pacemaker of the human body, और इसी वजह से इसको हम लोग पेसमेकर कहते हैं। क्वेश्चन नंबर 11 थोड़ा सा लॉन्ग है, उसके बाद question number 12, 13 and last one is 14, I think so. 14 तक है। अब बात कर लेते हैं, थोड़े से क्वेश्चन बचे हैं, इसको भी समझा देता हूँ मैं। Question number 11, what is the significance of atrioventricular node and atrioventricular bundle in the functioning of heart? Answer 11, the atrioventricular AV node is present in the right atrium. ध्यान रखिएगा ये जो एवी नोड होता है ये राइट एट्रियम में मौजूद रहता है, near the base of the interauricular septum के बिल्कुल पास में, that separate करता है, जो बिल्कुल अलग करता है that right auricles को वेंट्रिकल से, बिल्कुल वेंट्रिकल और ऑरिकल को बिल्कुल अलग करता है। It gives rise to the bundles of His that conducts the cardiac impulse, और जो कार्डियक इम्पल्स को जनरेट करता है या कंडक्ट करता है from the auricles to the ventricle से, as the bundle of His passes the ventricle along the interventricular septum. तो सेप्टम बीच में जो सेप्टम का मतलब होता है जो डिवाइड करेगा, it divides into two branches, दो भागों में बांटता है, the right ventricle and the left ventricle. The end branches of this conducting system then forms a network of Purkinje fibers, then that penetrate करता है into the मायोकार्डियम में द ऑरिकल या फिर द ऑरिकुलर कॉन्ट्रैक्शन इनिशिएट करता है, आगे बढ़ाया जाता है by the wave of the excitation from the sinoauricular node. ऐसे नोड को जो हम लोग पेसमेकर के रूप में पढ़ चुके हैं, स्टिमुलेट करता है the atrioventricular node, thereby leading to the contraction of the ventricles through the bundle of His and Purkinje fibre. Hence the atrioventricular node and the atrioventricular bundle plays a role in the contraction of the ventricle. Simple way में समझ में आ गया होगा आप लोगों को कि किस प्रकार से ये bundle in the functioning of heart में किस प्रकार अपनी महत्वपूर्ण भूमिका निभाता है। ये था क्वेश्चन का आंसर। ठीक है, क्वेश्चन नंबर ट्वेल्व में डिफाइन अ कार्डियक साइकिल को बताइए और कार्डियक आउटपुट क्या होता है इसको भी समझाइए। देखिए, cardiac cycle is defined as the complete cycle of the events in the heart from the beginning of one heart beat to the beginning of the next. मतलब शुरुआत जहाँ से होती है वहीं से शुरुआत दोबारा होने लगी, इसी को बोलते हैं एक साइकिल। It comprises three stages में कंप्लीट होता है। पहला आर्टेरियल सिस्टोल, दूसरा ventricular systole and last one is complete cardiac diastole. ठीक है, ये तीन चीजें। जबकि cardiac output is defined as the amount of blood pump out by the ventricles in the minute. एक मिनट में जो पंप किया गया ब्लड, इसको बोलते हैं कार्डियक आउटपुट। ठीक है, क्लियर था, सिंपल वे में समझ में आ गया होगा। Question number thirteen, explain heart sound. जो हार्ट की जो ध्वनि निकलती है, साउंड निकलता है, उसी को एक्सप्लेन करना है आप लोगों को। Heart sounds are noises generated by the closing and opening of the heart valves. जो हार्ट की वॉल्व होती है वो ओपन मतलब खुलती हैं, बंद होती हैं, इसी से जो जनरेट होती है नॉइस, इसी से जनरेट होती है जो साउंड, उसी को बोलते हैं heart sound. In a healthy individual, किसी स्वस्थ मनुष्य की अगर बात करें, there are two normal heart beats called lub and dub. ध्यान रखिएगा, lub and dub, these are the common sounds generated by the human heart. Lub is the first heart sound, it is associated with the closure of the tricuspid valve या फिर एंड बाइकस्पिड वाल्व। जब क्लोज uh, होता है at the beginning of the systole के समय, the second heart beat जिसको डब के नाम से associated with the closure of the semilunar valves and the beginning of the diastole के समय। ठीक है, ये जनरेट होता है। These sounds provide important information about the condition and working of the heart. और ये सबसे इंपॉर्टेंट होते हैं हमारे शरीर में जो हार्ट होता है वो किस प्रकार से फंक्शन कर रहा है, किस प्रकार से वर्किंग कर रहा है, सही चल रहा है कि नहीं चल रहा है, ये साउंड ही बताता है। Question number fourteen, draw standard ECG के बारे में ड्रॉ करना है and explain the different segments in it. और सेगमेंट बताना है किस प्रकार से ये समझ में आएगा आप लोगों को, तो समझते हैं। Electrocardiogram is a graphical representation of the cardiac cycle. Cardiac cycle के बारे में आप लोग पढ़ चुके हैं। Produce and at electrograph. The diagrammatic representation of standard ECG is shown below, बिल्कुल इसी तरह से दिखाई देगा। उसके बाद the typical human electrocardiogram has five waves. ठीक है, पांच वेव्स होती हैं, पी होती है, क्यू होती है, आर एस एन टी होती है। द पी आर टी, ध्यान से सुनिएगा, पी आर टी, ये जो वेव दिख रही है आप लोगों को ऊपर दिख रही है, are the above and base lines के ऊपर होती हैं और known as the positive waves कहलाती हैं। The Q and S wave, ध्यान रखिएगा, क्यू एंड एस जो वेव्स होती हैं are below the base line and are known as the negative waves.
तो पॉजिटिव वेव्स क्लियर समझ में आ गया और नेगेटिव वेव्स भी आप लोग समझ में आ गया। The P waves is an atrial region, जो पी वेव होती हैं उसको बोलते हैं atrial origin, while the Q R S T waves इसको बोलते हैं T waves are the ventricular region, ठीक है। और पी वेव और टी वेव के बारे में आप लोग पढ़ चुके हैं, फिर भी मैं यहाँ पर A B C D E point में आप लोगों को इस क्वेश्चन का आंसर समझा देता हूँ। The P wave indicate करती है आर्टेरियल डीपोलराइजेशन को। During this wave the impulse of the contraction generate होता है बाय the S A node, जिसको स्पेस मेकर भी कहते हैं। The P Q wave represent करता है आर्टेरियल कॉन्ट्रैक्शन को, ठीक, ये हो गया। बी में क्या है, the Q R wave is precede by मतलब आगे बढ़ता है बाय the ventricular contraction के द्वारा। It represent करता है spread of the impulse of the contraction from the AV node to the wall of the ventricle, it leads to ventricular depolarization कहता है। और सी में कह रहा है the R S wave represent करता है ventricular contraction about the 0.3 second के अंतर्गत जो होता है, जो भी फंक्शनिंग होती है। The S T wave represent करता है वेंट्रिकुलर रिलैक्सेशन को, जो हार्ट, अ, उस समय रिलैक्स करता है at the time of about 0.4 second के तौर पर। During this phase the ventricle relax करता है and, uh, return to the their normal state. The T wave represent ventricular relaxation, आप लोग पढ़ चुके हैं टी पी वेव। उम्मीद करता हूँ आप लोगों को ये चैप्टर के NCERT क्वेश्चन समझ में अच्छे से आ गए होंगे। उम्मीद करता हूँ इसको आप लोग अपनी कॉपी में जरूर कंप्लीट करके सेंड करोगे अपने ग्रुप में। Thanks for watching this video.